आज आपके सामने लेके आए हैं fibre to fabric का सेकंड क्लास, और सेकंड क्लास में हमारा जो टॉपिक रहेगा वो पढ़ना है किसके बारे में, वूल के बारे में। तैयार हैं? शुरू हो जाइए। अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लो चैनल को, अगर बेल आइकन नहीं दबाया तो बेल आइकन दबा दो, और पढ़ने के बाद अगर पसंद आए तो लाइक दबाना, नहीं तो नहीं दबाना। ठीक है, शुरू करते हैं, फटाफट पढ़ते हैं वूल के बारे में। ठीक है, वूल क्या है? Wool is an example of natural fibre, okay, obtained from the animal, and that animal is either the sheep, either the goat or the yak. ठीक है, now the hair from sheep, yak or goat is used to make the fiber, and that fiber is used to make the fabrics, and then fabrics is used to make the cloth. Ready हैं आप लोग? चलो, तो पता चल गया वूल क्या है। Wool is a natural fiber obtained from the hair or hair or fleece of the sheep, yak or goat. चलो आगे बढ़ते हैं। एक्चुअली वूल की कैपेसिटी होती है कि वूल फाइबर हमेशा अपने अंदर क्या करता है, एयर को भर के रखता है। किसको भर के रखता है? एयर को ट्रैप करके रखता है। और वो एयर जो होता है ना, वो इंसुलेटर होता है, यानी वो अपने बॉडी, वो अपने अंदर से हीट को ना तो बाहर जाने देगा ना तो अंदर जाने देगा। तो क्या करता है, wool keeps our body warm in the winter because air trapped within woolen fiber does not allow body heat to escape out. Body के हीट को वो बाहर नहीं जाने देता, जिससे हमारा बॉडी हमेशा क्या रहता है, गर्म बना हुआ रहता है। ठीक है, यानी हमारी जो वूल जो है वो वूल खुद गर्म नहीं होता है, वूल हमारे बॉडी के हीट को ही हमारे बॉडी के अंदर रखता है और उसको बाहर जाने नहीं देता है। ठीक है, फटाफट देख लेते हैं डिफरेंट टाइप ऑफ वूल कौन कौन से होते हैं। हमारे पास है मोहेर वूल जो अंगोरा गोट से मिलता है। अंगोरा वूल नेम में कंफ्यूज मत होना, अंगोरा वूल जो होता है वो अंगोरा रैबिट से मिलता है और पासमीना वूल जो है वो पासमीना गॉट से मिलता है। ठीक है, और देख ले कैश्मीर वूल बहुत ही फाइनेस्ट, ये जितनी भी हमने एग्जांपल दिए वो बेस्ट क्वालिटी ऑफ वूल है। कैश्मीर कैश्मीर वूल जो है कैश्मीर गॉट से मिलता है, और ये गॉट यानी कैश्मीर वूल को हम लोग बोलते हैं वूल ऑफ किंग्स, महाराजाओं का वूल, you know, अमीर लोगों का वूल कह सकते हैं, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा सॉफ्टनेस होता है और it can be dyed, dried, dyed in different colour. इसको आप अलग अलग कलर में क्या कर सकते हैं, डाई कर सकते हैं। ठीक है, अलग अलग कलर में इसको डाई कर सकते हैं, जिससे कि खूबसूरत कलर का ऊल आपको मिल जाएगा। ठीक है, तो हमारे इंडिया में जो ऊल है ना, यानी ऊल प्रोड्यूस करने वाला जो शिप होता है उसको कुछ वेराइटीज़ है, उसका नाम भी याद रखो, कभी कभी कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन में आता है। लोही, बाकरवाल, नाली, मारवाड़ी, रामपुरी, पटवारी, पटवारी, ये सब कुछ वैरायटी ऑफ क्या है, शिप है जो इंडिया में पाया जाता है। ठीक है, तो हम लोग अब बात करते हैं next topic, breeding and rearing of wool क्या होगा। ठीक है, ये पता चल गया डिफरेंट टाइप ऑफ शिप्स कौन कौन से हैं या कौन कौन से हैं और किस किस वेराइटी का हमारे पास क्या मिलता है, वूल मिलता है। अब हमारे पास सेकंड स्टेप आता है, ठीक है, कि सबसे पहले जो शिप है ना उसको प्रिपेयर करना है किसके लिए, वूल प्रोड्यूस करने के लिए। तो दो स्टेप इसमें होता है। The first step is selective breeding and second step is rearing. Okay, what does selective breeding means? अब मैं बता दूं कि ढेर सारा ऐसा शिप्स का वैरायटी होता है जो good quality of hair produce करता है। तो सबसे फर्स्ट स्टेप पे हम उन शिप्स को कलेक्ट करते हैं जो प्रोड्यूस करता है गुड क्वालिटी ऑफ हेयर। अब हम बता दें, जब हम सेलेक्ट करने जाते हैं शिप को गुड क्वालिटी ऑफ हेयर, तो क्या दो चीज़ ध्यान रखते हैं। पहला कि उसके पास जो सबसे अपर सरफेस में जो नज़र आएगा, बाहर से जो दिखेगा शिप शिप का जो हेयर, वो होना चाहिए थिक और कोर्स, मोटा मोटा और थोड़ा हार्ड होता है, सॉफ्ट कम होता है। ऊपर का जो बॉडी के सरफेस से अटैच होता है वो जनरली क्या होता है, सॉफ्ट और फाइन होता है। तो दो तरह का हेयर हो गया, एक तो कोर्स ब्रीड हेयर जो अपर सरफेस पे रहता है और थोड़ा हार्ड होता है, और दूसरा होता है जो स्किन से चिपका हुआ रहता है, स्किन के नज़दीक रहता है, जिसको हम लोग बोलते हैं सॉफ्ट फाइन हेयर। तो दो तरह का हेयर हो गया, कोर्स हेयर तो थोड़ा हार्ड होता है in comparison of the soft और fine hair, that is closer to the skin. It means either hair is closer to the skin और एबव the skin. दो कैटेगरी में हमने बांट दिया। अब मैं बताया कि सबसे पहला स्टेप क्या होता है, how we select the sheep. तो first step is we select the sheep having the थिक कोट हेयर, जिसमें मोटा इस जो है वो ढेर सारा लच्छेदार कह सकते हैं, बंच ऑफ हेयर रहता है। जिसके पास कम हेयर होता है उसको सिलेक्ट नहीं करते, और जिसके पास ज़्यादा होता है, you know sheeps having the fine and thick coat of hair, fine and thick coat of hair is selected for breeding. Breeding means उससे रिप्रोड्यूस करवा के फिर अच्छी वैरायटी का ब्रीड हमको, अच्छी वैरायटी का सीप प्रोड्यूस करवाना है। तो क्या सिलेक्ट करना है, जिसके पास क्या हो, थिक लेयर हो हेयर का, वैसे सीप को सिलेक्ट करते हैं और उस सीप को दूसरे सीप के साथ ब्रीड करवाते हैं, जिससे कि जो डिजायर्ड कैरेक्टर कैरेक्टरिस्टिक है उस टाइप का ही हमारे पास ब्रीड मिल सके। सिंपल भाषा में बात करें तो हमको अच्छे क्वालिटी वाला सीप को सिलेक्ट करना है और उसको रिप्रोड्यूस कराना है दूसरे से, जिससे नया वैरायटी का जो सीप आए उसमें वो सभी कैरेक्टरिस्टिक कैरेक्टरिस्टिक रहे, वो सभी क्वालिटी ऑफ हेयर्स रहे जो हमको चाहिए। That is called selective breeding. Means selective breeding is method of breeding in which a seeds a sheep of good quality hair is breed with another sheep so that we can obtain the good quality of hair. Selective breeding समझ में आ गया। तो selective breeding के बाद जब breeding हो जाता है, now it is essential to rear, take care of the sheeps so that they can grown up in good condition. ठीक है, जनरली वो कोल्ड क्लाइमेट में रखा जाता है, ठीक है, और आफ्टर ब्रीडिंग उसके कहाँ रखा जाता है, कंफर्टेबल इन्वायरमेंट में। और उसको क्या खिलाया जाता है, जनरली तो ग्रास और लीव्स ही खाता है, बट उसके साथ हम लोग उसको कॉर्न और पल्सेस भी देते हैं जिससे उसको प्रोटीन मिल सके। ये उसके क्या हो गया, खाने का आइटम हो गया। समझ में आ गया दो स्टेप। पहला स्टेप क्या होता है, सेलेक्टिव ब्रीडिंग, जिससे हम नए वैरायटी का ब्रीड्स प्रोड्यूस करते हैं, और दूसरा प्रोड्यूस के बाद उसको एक कंट्रोल इन्वायरमेंट में रखते हैं जिससे कि उसका जो प्रोड्यूस करने की कैपेसिटी है हेयर का वो बेटर हो सके। ठीक है, अब देखते हैं हम लोग कि उल कैसे ऑब्टेन किया जाता है। ठीक है, किससे, सिप से। सिप को हमने रियरिंग कर लिया था, ठीक है, ब्रीडिंग कर लिया था। अब देखना है कि सिप के बॉडी से उल को हम लोग कैसे ऑब्टेन करेंगे, उस उल से फाइबर कैसे बनेगा, और फिर फाइबर का यूज करके हम लोग फैब्रिक्स बनाएंगे और फैब्रिक से क्लॉथ प्रिपेयर हो जाएगा। पहला स्टेप है वो होता है shearing. The first step is to remove the hair from the body of the sheep. For this purpose we are using either hand or Either using the scissors और रेजर। किसका यूज करते हैं? सीजर का यूज करते हैं या तो रेजर का यूज करते हैं। This removal of hair from the sheep either manually using the razor और सीजर और using the shearing machine is called shearing. या तो मशीन का यूज करते हैं या तो हैंड से सीजर या रेजर का यूज करके करते हैं। तो पहला स्टेप क्या हो गया? शियरिंग। सेकंड स्टेप है जब हम लोग अलग कर लेते हैं ऊल को काट के। अब उसको काटने के बाद उसमें ढेर सारा डस्ट रहता है, डर्ट रहता है, है ना। उस डर्ट और डस्ट को रिमूव करने के लिए उसको वॉश करते हैं कोल्ड वाटर में, ठीक है। उस वॉशिंग को हम लोग बोलते हैं scouring. The process of washing the wool is called scouring. जब वो साफ हो जाता है तो साफ करने के बाद उसको रोलर से और ड्रायर से पास करते हैं जिससे वो सूख जाए। ड्राई करने के लिए उसको ड्रायर मशीन के द्वारा उसको ड्राई किया जाता है। पहला स्टेप क्या हो गया? सियरिंग। सेकंड स्टेप हो गया स्कोरिंग एंड थर्ड स्टेप है सॉर्टिंग। सबसे पहले आपने क्या किया? रिमूव किया शिप से उल को, फिर आपने उसको वॉश आउट किया। वॉश आउट करने के बाद अब उसके अंदर ढेर सारा फर रहता है, यानी बहुत फाइन पतला हेयर जो किसी काम का नहीं रहता है, उसको रिमूव करना होता है। और रिमूव करने से पहले हम लोग ये देखते हैं कि उसमें कितनी वैरायटी का क्लॉथ, कितने वैरायटी का, वैरायटी समझ में आ गया, अलग अलग टेक्सचर का, कोई थोड़ा हार्ड होगा, कोई थोड़ा सॉफ्ट होगा, कोई लंबा होगा, कोई छोटा होगा। तो अकॉर्डिंग टू टेक्सचर हम उसको अलग अलग डिवाइड कर लेते हैं, कैटेगरी बना देते हैं, ग्रेड बना देते हैं, first grade, second grade, third grade, fourth grade, ठीक है। जिस कारण से उसको क्वालिटी मेंटेन हो जाएगा। फर्स्ट ग्रेड वाले को एक जगह रखना, सेकंड ग्रेड वाले थर्ड ग्रेड, फोर्थ ग्रेड, और वेस्ट जो है उसको अलग कर देना। That is called sorting. Sorting करने के बाद अब आपने ग्रेड के अनुसार बांट दिया, क्वालिटी के अनुसार उसको सेपरेट कर दिया। सेपरेट करने के बाद अब काम शुरू होता है उस क्वालिटी में से गंदगी को बाहर निकालना। तो पहला काम होता है कि जब आप हेयर निकालते तो हेयर आपस में मिक्सअप होता है और उसके बीच में ढेर सारा क्या होता है, फ्लफी फाइबर होता है। आप समझ सकते हैं, अगर फ्लफी फाइबर समझना है, रेशा जैसा कोई चीज़ हो जाता है, ठीक है, पतला पतला हेयर रहता है जो किसी काम का नहीं था। पहले उसको कंघी करते हैं, क्या करते हैं उसको कॉम कर करके, जैसे हम लोग कंघी करते हैं वैसे कंघी करके उसमें से क्या करते हैं, फ्लफी फाइबर को, या जिसको बर बोलते हैं, फ्लफी फाइबर को उसमें से रिमूव कर देते हैं, ठीक है। रिमूव करने के लिए या तो हम लोग मेटल का, लोहे का बना हुआ कंघी रखते हैं या तो मशीन का यूज करते हैं, ठीक है। कॉम्बिंग मशीन बोलते हैं उसको। मशीन खुद निकाल देगी या तो हाथों से आप निकाल सकते हैं। ये चार स्टेप हो गया। नेक्स्ट स्टेप हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए अब देखते हैं फिफ्थ स्टेज में क्या होता है कि अब उसको जो नेचुरल हमारे पास ऊल होता है वो जनरली या तो वाइट होगा या तो ब्लैक होगा या तो ब्राउन होगा, लेकिन अपने को क्या चाहिए, डिफरेंट कलर का ऊल चाहिए। इसलिए हम लोग उसको क्या करते हैं, डुबोते हैं वाटर में, कलर मिला के सोक करते हैं, जिससे कि उसके पास अलग अलग कलर मिल जाए। इस प्रोसेस को हम लोग ड्राइंग बोलते हैं। ड्राइंग करने के बाद क्या करना है कि वो जो ऊल होता है ना वो ट्विस्टेड हो जाता है, थोड़ा सा मुड़ जाता है। अब उसको सीधा करने के बाद स्ट्रेट करना होता है। उस स्ट्रेट करने के प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, कार्डिंग। और जब स्ट्रेट हो जाता है तो स्ट्रेट करने के बाद दो या तीन जो हमारे पास उल मिला है उसको मिला के हम लोग एक फाइन थ्रेड बनाते हैं। उसको ट्विस्ट करके, यानी जो हमारे पास वो उल मिला है उस उल को लेके क्या करते हैं हम लोग, उसके हेयर को, ठीक है, यानी कि यहाँ पे wool fibre कह सकते हैं, यानी यानी कि ये जो आपके पास क्या है उल यानी कि हेयर जो है उसको ट्विस्ट करके क्या बना देते हैं, थ्रेड बना देते हैं। थ्रेड यानी कि फाइबर बना देते हैं, ट्विस्ट करके मिला के दो तीन हेयर को मिला के एक फाइबर बन जाता है, जो फाइबर बाद में क्या किया जाता है, क्लॉथ बनाने में यूज होता है। ठीक है, क्या करके, हमेशा ट्विस्ट करके, वीविंग करके, वीविंग करके और ट्विस्टिंग करके क्या बनाते हैं, उसको क्लॉथ बनाते हैं। दो काम, या तो क्लॉथ बनाएंगे या तो फाइबर बनाएंगे। ठीक है, जब वो फाइबर बन जाता है स्ट्रॉन्ग फाइबर, तो उसको हम लोग नीटिंग कर लेते हैं, बुनाई करके क्या बना देते हैं भाई, बुनाई करने के बाद स्वेटर बना सकते हैं, सॉक्स बना सकते हैं, शॉल बना सकते हैं। अगर सॉक्स शॉल और नहीं बनाना है तो उसका क्लॉथ बना सकते हैं। ठीक है, ये जो मैं पहना हूँ ये भी क्या है, उले नहीं है। इसका मतलब है कि यहाँ पे क्या किया जाए, वूल का जो हेयर है उस हेयर को पहले क्या बनाया गया, फाइबर, और फाइबर को नीटिंग करके और वीविंग करके बुनाई करने के बाद क्या बना दिया गया, क्लॉथ। और क्लॉथ को कट करके अलग अलग शेप में डाल के क्या बना दिया गया, नहीं फैब्रिक बनाया गया पहले, अब फैब्रिक से हम लोग का क्लॉथ बन गया। यानी सबसे पहले क्या हुआ भाई, हेयर हमने लिया, हेयर को ट्विस्ट करके क्या बनाया, थ्रेड, थ्रेड को ट्विस्ट करके क्या बनाया, फाइबर, और उस फाइबर का यूज़ करके या तो हम पहले क्या बनाते हैं, फैब्रिक। और फैब्रिक बनाने के बाद चाहें तो क्लॉथ बना सकते हैं, या तो फैब्रिक बनाने से पहले उसको क्या कर सकते हैं, स्वेटर, ग्लव्स या इन चीज़ों में अप्लाई कर सकते हैं। ये पूरा प्रोसेस रहा किस तरीके से हम लोग ऊल को ऑब्टेन करते हैं, उसका यूज कैसे करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेके आएंगे सिल्क कैसे ऑब्टेन किया जाता है। ठीक है, thank you for watching, till then good bye, take care.